हेलो स्टूडेंट, तो आज हम बात करने वाले हैं बस बार की। तो सब स्टेशन में जो बस बार है आपका सबसे इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है। जनरली मैंने आपको इसके लास्ट वीडियो में भी बताया कि बस बार क्या होते हैं। बस बार एक नोड के जैसे, जहां पर कई सारी लाइंस आपकी आती भी हैं और कई सारी लाइंस यहाँ से बाहर की ओर भी निकलती हैं। मीन्स कुछ लाइंस आपकी इनकमिंग है, कुछ लाइंस आपकी क्या है, आउटगोइंग है। तो जनरली जो आपका बस बार है वो एनर्जी को कलेक्ट करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कनेक्ट कलेक्ट करता है एक लोकेशन में। जो आपका बस बार है वो एल्यूमिनियम के बनाए जाते हैं या रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन के बनाए जाते हैं ओवर कॉपर। इसका रीजन क्या है कि इसकी कंडक्टिविटी अच्छी है, वेट कम है, कॉस्ट कम है, और अगर इक्वल करंट कैरिंग कैपेसिटी की बात किया जाए तो उसके कंपैरिजन में अगर कॉपर और एल्यूमिनियम लेते हैं तो एल्यूमिनियम का कॉस्ट कॉपर के कंपैरिजन में कम होता है। एंड एडिशनली इसका जो uh, इसके पास में एक्सीलेंट कोरोजन रेजिस्टेंस होता है एल्यूमिनियम का, राइट। सो इन फीचर्स के कारण हम एल्यूमिनियम बस बार ज्यादातर यूज करते हैं। अब क्या अरेंजमेंट्स होने चाहिए बस बार अगर हम बना रहे हैं तो क्या फैक्टर्स होने चाहिए उसको सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है, क्या रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए। तो जो आपके जो बस बार है उसमें सिंप्लिसिटी होनी चाहिए। It means जो उसका कंस्ट्रक्शन है काफी सिंपल होना चाहिए, मेंटेनेंस बहुत आसान होना चाहिए, मीन्स पावर सप्लाई में किसी भी तरीके का इंटरप्शन नहीं होना चाहिए while maintaining the bus bar. Additionally अगर हमें कुछ एडिशनल लाइंस वहां से लेके जाना है तो हमें कुछ पॉसिबिलिटीज होनी चाहिए, कुछ प्रोविजंस होने चाहिए कि हम एडिशनल लाइंस वहां से लेके जा सकें, राइट। इकोनॉमिक होना चाहिए। तो ये सारे फीचर्स हैं बस बार के। अब अगर मैं बस बार के क्लासिफिकेशन की बात करूं तो पहला है आपका सिंगल बस बार सिस्टम। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, यहाँ पर क्या है, एक आपका सिंगल बस बार है। यहाँ पर कुछ लाइंस आपकी इनकमिंग है और कुछ लाइंस आपकी क्या है, आउटगोइंग है। आप देखिए जो इनकमिंग लाइन है या फिर जो आउटगोइंग लाइन है वहां पर आपके कुछ आइसोलेटर्स भी हैं और सर्किट ब्रेकर्स भी हैं। तो जितने भी आपके फीडर्स कनेक्टेड हैं वो सर्किट ब्रेकर और आइसोलेटर्स के साथ में कनेक्टेड हैं। कुछ पावर ट्रांसफार्मर भी हैं आउटगोइंग लाइंस में, आप देखिए कुछ पावर ट्रांसफार्मर्स भी हैं। तो जरूरी नहीं है कि अगर आपकी दो लाइन इनकमिंग है तो दो ही लाइन आपकी आउटगोइंग भी हो। जितना आपका एनर्जी है उसके हिसाब से आप पावर को ट्रांसमिट कर सकते हैं, आगे लेके जा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, सिंगल बस बार सिस्टम जो होता है काफी इजी होता है, मीन्स इसका जो अरेंजमेंट है काफी इजी है, बहुत सिंपल है ये।
बट इसमें ड्रॉबैक क्या होता है, क्योंकि ये सिंगल bus bar है, अब अगर कहीं पर भी फॉल्ट आता है, लाइन में अगर कहीं पर भी फॉल्ट आ जाए तो पूरा का पूरा सिस्टम हमारा कोलैप्स हो जाएगा। मीन्स अगर हमारे bus bar में अगर फॉल्ट आ जाता है तो जितने भी इससे कनेक्टेड आपके फीडर्स हैं वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे। तो आपका पूरा जो सप्लाई है वो पूरा का पूरा सप्लाई आपका डिस्टर्ब हो जाएगा। तो जो सिंगल bus bar system है उसको जनरली हम लोग स्विच बोर्ड में यूज करते हैं या फिर स्मॉल एंड मीडियम सब स्टेशंस में हम यूज कर सकते हैं, या फिर जब जहां पर हमें स्मॉल पावर की रिक्वायरमेंट है या DC स्टेशंस है वहां पर हम सिंगल bus bar system हम यूज कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका single bus bar arrangement with bus sectionalisation. इसका मतलब क्या है कि आप देखिए कि जो आपका सिंगल bus bar था उसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया। पावर सेम है, ठीक है, उस bus bar में आने वाली पावर सेम है, कुछ इनकमिंग है कुछ आउटगोइंग्स है, सेम कंस्ट्रक्शन है, बस हमने यहाँ पर क्या कर दिया, बीच में जो आप पार्ट देख रहे हैं that is bus coupler. Bus coupler में क्या है, कुछ आइसोलेटर्स है और कुछ सर्किट ब्रेकर है। आइसोलेटर और सर्किट ब्रेकर के थ्रू, जैसे यहाँ पर आपका बस कपलर लगा हुआ है, that is this is suppose bus coupler. इस बस कपलर में आपका आइसोलेटर भी है और सर्किट ब्रेकर भी है। अब ये बस कपलर दो बसेस को यहाँ पे ज्वाइन करता है। अब अगर किसी एक साइड में अगर आपका फॉल्ट आ जाता है तो ये वाला सिस्टम आपका सेफ रहता है, ठीक है। तो सेक्शनलाइजेशन करने का एडवांटेज क्या हुआ कि यहाँ पर पूरा का पूरा आपका जो फीडर है या पूरा आपका सिस्टम है वो कोलैप्स नहीं होगा अगर किसी एक जगह पर फॉल्ट आ जाए, किसी एक bus bar में अगर फॉल्ट आ जाता है तो, क्योंकि हमने इसको क्या किया है, बस कपलर के थ्रू दो इक्वल पार्ट में, आ, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया है और बस कपलर के थ्रू इसको जोड़ा हुआ है जहां पर सर्किट ब्रेकर भी है। तो जैसे ही फॉल्ट आएगा तो जो आपका सर्किट ब्रेकर है वो फॉल्ट को सेंस कर लेगा और उतने पार्ट को सिस्टम में से रिमूव कर देगा आइसोलेटर के थ्रू, तो बचा हुआ जो पार्ट है वो फंक्शनिंग में रहेगा। तो ये हमारा इसका एक बेनिफिट है। अब इसके बाद में क्या है, इस, इसका जो यूज है वो 33 केवी तक हो सकता है, 33 केवी तक हम इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें हाई वोल्टेज की रिक्वायरमेंट है तो जब आप, अगर आपका हाई वोल्टेज साइड में अगर आप प्रेफर करोगे तो कई बार हमारा जो सिंगल bus bar system है कई बार हमें प्रॉब्लम उसमें देखने को मिलता है कि अगर दोनों साइड अगर प्रॉब्लम हो जाए तो हम क्या कर सकते हैं, तब उस कंडीशन में क्या होगा, या हैवी फॉल्ट का फिनोमिना अगर क्रिएट हो जाए तो क्या होगा। तो हम यहाँ पर main and transfer bus arrangement use करते हैं। तो अब आप इस डायग्राम में देखिए, एक आपका मेन bus bar है और दूसरा क्या है आपका ऑक्सिलरी bus bar है, ठीक है। अब अगर किसी भी कंडीशन में मेन bus bar में अगर किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आता है तो आप सारे के सारे सिस्टम को ऑक्सिलरी bus bar में ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एक मेन bus bar है और एक आपका क्या है, ऑक्सिलरी bus bar है।
ठीक है। और इन दोनों को हमने एक बस बस कपलर के थ्रू जोड़ा हुआ है। अब इस बस कपलर में ये जो आपका बस कपलर है, इस बस कपलर में आपका आइसोलेटर भी है और आपका सर्किट ब्रेकर भी है, राइट। सो अब यहाँ पर बस कपलर लगाने की नीड क्या है, इसका कारण क्या है कि अगर यहाँ पर आपके सिस्टम कनेक्टेड है इस पॉइंट पर और अगर हमें इस पॉइंट पर उसको शिफ्ट करना है, सर्किट ब्रेकर्स भी लगे हुए हैं, आइसोलेटर्स भी लगे हुए हैं, आइसोलेटर के थ्रू भी हम सिस्टम को यहाँ से डिस्कनेक्ट करके या सर्किट ब्रेकर्स के थ्रू हम डिस्कनेक्ट करके यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। पर इस पूरे प्रोसेस में हमारा जो सप्लाई है वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, सप्लाई की जो कंटिन्यूटी है वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। तो बस कपलर इस बात को मेक श्योर करता है कि जब हम ये सिस्टम का अरेंजमेंट इस तरीके से कर रहे हैं कि सपोज इस लाइन में आपका फॉल्ट आ गया, पूरी की पूरी लाइन आपकी ऑक्सिलरी लाइन में अगर शिफ्ट हो रहा है तो उस कंडीशन में हमारा जो पावर की कंटिन्यूटी है वो ब्रेक ना हो। तो ये काम कौन करता है, बस कपलर करता है। अब अगेन यहाँ पर यहाँ पर जो ऊपर वाली लाइन है फिगर में वो मेन बस है और नीचे वाली क्या है, ऑक्सिलरी बस है। अब यहाँ पर हम अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं, मीन्स हम ऑक्सिलरी लाइन को मेन बस भी बना सकते हैं और मेन बस को हम ऑक्सिलरी बस भी यहाँ पर बना सकते हैं। तो इस तरीके का जो सिस्टम है main and transfer bus bar arrangement का, वो हमारे लिए बहुत ही मीनिंगफुल है और बहुत ही ज्यादा एडवांटेजियस है, ठीक है। सो ये क्या है, इसकी फ्लेक्सिबिलिटी, इस तरीके के जो सिस्टम की फ्लेक्सिबिलिटी है बहुत अच्छी होती है, सप्लाई की कंटिन्यूटी हमेशा बनी रहती है, ठीक है, और इसका जो मेंटेनेंस होता है काफी लो होता है, क्लियर। सो ये हो गया आपका main and transfer bus bar system. अब इसके बाद आता है आपका ring bus bar system. Ring bus bar system में आपका क्या है, रिंग bus bar system के केस में, रिंग bus bar system के केस में आपका जो bus bar है आप यहाँ पे देखिए एक रिंग के फॉर्म में है, एक रिंग के फॉर्म में है यहाँ पे। यहाँ पर भी आपके बस कपलर्स हैं और इस साइड में भी आपके क्या है, कुछ बस कपलर्स आपके जुड़े हुए होते हैं। अब यहाँ पे किसी भी तरीके का आपका मेन या ट्रांसफर सिस्टम नहीं है, मेन या ट्रांसफर सिस्टम नहीं है। यहाँ पर क्या है, आपका एक रिंग के फॉर्म में है और जो आपका ये वाला जो बस है, यहाँ पर भी हमारे कुछ बस कपलर्स होते हैं। यहाँ पर भी बस कपलर है और यहाँ पर भी बस कपलर है। और ये वाला पार्ट भी आप देखिए डायग्राम में, यहाँ पर भी आपके बस कपलर्स आपके कनेक्टेड है। अब इसका एडवांटेज क्या है, इसका एडवांटेज ये है कि हम यहाँ पे शिफ्ट नहीं कर रहे हैं, कि हम मेन से ऑक्सिलरी में हम शिफ्टिंग नहीं कर रहे हैं। अब अगर यहाँ पे सपोज यहाँ पर कोई फॉल्ट आ जाता है, जैसे अगर यहाँ पर अगर कोई फॉल्ट आ जाता है तो पूरे के पूरे सिस्टम को हमें मेन bus bar में हमें ट्रांसफर करना पड़ता है। लेकिन अगर यहाँ पे रिंग मेन सिस्टम की अगर मैं बात करूँ तो रिंग मेन सिस्टम में अगर यहाँ पे फॉल्ट आ जाता है तो पूरे के पूरे सिस्टम को हमें कहीं ट्रांसफर करने की जरूरत नहीं है, ये पूरा का पूरा सिस्टम हमारा वर्किंग है। तो हम सप्लाई कहाँ से दे सकते हैं, इस पार्ट से हम सप्लाई दे सकते हैं, ठीक है ना। तो किसी भी एक बस बार को, किसी भी एक बस बार को अगर मैं बोलूं कि ये बस बार है आपका, तो किसी भी एक बस बार को दो तरफ से सप्लाई मिल रहा है। तो किसी भी अगर एक पार्ट में अगर प्रॉब्लम आ जाती है तो दूसरा डायरेक्शन है उसके पास में सप्लाई को लेने के लिए। तो यहाँ पे ये जो सिस्टम है आपका काफी ज्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज्यादा रिलायबल है। क्लियर? तो जो आपके रिंग मेन सिस्टम है दैट इज मोर एडवांटेजियस। इसके बाद में आता है आपका sectionalised double bus bar arrangement. अब sectionalised double bus bar arrangement का डायग्राम आप फिगर में देख पा रहे हैं। यहाँ पर भी सेम स्ट्रक्चर है, पर यहाँ पर जितनी भी आउटगोइंग लाइंस है आपकी, जो आपकी आउटगोइंग लाइंस है, आप देखिए हर फीडर के साथ में, हर लाइन के साथ में आपके एक आपका सर्किट ब्रेकर है, मींस एक आउटगोइंग फीडर के साथ में आपके दो सर्किट ब्रेकर है, दो, दो आइसोलेटर्स हैं। इसी तरीके से इनकमिंग में भी आप देखिए दो दो आइसोलेटर्स आपके कनेक्टेड हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है, ये डबल जो आपके आउटगोइंग में जो आपके डबल डबल जो, अ, सर्किट ब्रेकर और आइसोलेटर्स लगे हुए हैं फॉर द प्रोटेक्शन पर्पस, तो इसलिए हम इस, हम लोग इसको कई बार क्या बोलते हैं, डबल बस बार के फॉर्म में हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। सेक्शनलाइजेशन क्यों है, अगेन आप देखिए जो आपका मेन बस बार है वहां पर हमने एक बस कपलर लगाया हुआ है। ये बस कपलर क्या करता है, दो बस बार को ज्वाइंट करता है, दो बस बार को ज्वाइंट करता है। और अगर किसी भी तरीके का फॉल्ट मेन बस बार में आता है तो हम सिस्टम को क्या है, ऑक्सिलरी बस बार में हम शिफ्ट कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पर पॉइंट देखिए, हर लाइन में, हर फीडर में एक आइसोलेटर और एक सर्किट ब्रेकर लगा हुआ है। तो अगर किसी भी पार्ट में, किसी भी लाइन में, एक स्मॉल पार्ट में भी अगर आपका फॉल्ट की कंडीशन अगर जनरेट होती है तो दूसरी लाइन उससे अफेक्ट नहीं होगी, क्योंकि हर लाइन को प्रोटेक्ट करने के लिए हम यहाँ पे आइसोलेटर और सर्किट ब्रेकर्स यूज कर, कर रहे हैं। तो ये हो गया आपका sectionalised double bus bar arrangement. तो ये आप बोल सकते हैं कि जो आपका डबल बस बार अरेंजमेंट है, क्योंकि यहाँ पे जो सर्किट ब्रेकर्स हैं वो ज्यादा यूज हो रहे हैं, तो इसका जो कॉस्ट है, इसका जो कॉस्ट है वो भी क्या हो जाता है, ज्यादा हो जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपके सारे बस बार के classifications.